हेलो फ्रेंड्स, चले हम लोग देखते हैं इस वीडियो में Action Research का सिलेबस क्या है, हम लोगों को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, Action Research से किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। चलिए सबसे पहले Action Research का मीनिंग, रिसर्च मीनिंग, मीनिंग देखना है हम लोगों को। इसके बाद डिफरेंस देखना है, हम उन्हीं चीज़ों की बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट हैं। Difference, difference between, difference between fundamental research, research and action research. Okay, चलिए इस वीडियो में हम लोग केवल इन्हीं दो चीज़ों की चर्चा करेंगे कि Action Research क्या है, उसका मीनिंग क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है दोनों में, और किस प्रकार के क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछे जाते हैं। ठीक है, सबसे पहली चीज, अब एक्शन का मतलब क्या हो गया? एक्शन का मतलब क्रियात्मक, क्रिया। इसको हिंदी में अगर हम लोग कहेंगे तो Action Research को क्रियात्मक अनुसंधान कहते हैं, क्रियात्मक अनुसंधान। ठीक है, संधान। ओके, फंडामेंटल को कहते हैं, अ, फंडामेंटल को मूलभूत, मूलभूत शोध, मूलभूत शोध। ठीक है, ये आपका हिंदी में हो गया। तो अगर हम लोग वर्ड पर ही जाएँ तो वर्ड पर ही आप लोगों को देखने में लग रहा है कि Action Research का मतलब क्या हो गया कि एक्शन। जैसे आपको कोई चीज़ मिल गया, मान लीजिए कि आपके सामने आ, कोई उद्देश्य है आपका, आपने क्या किया, तुरंत आपको कोई एक्शन लेना है। जैसे मान लीजिए कि आप एक छोटा सा एग्जांपल ले लीजिए, आपको भूख लगी है, तो भूख लगी है तो भूख लगने के बाद आप क्या करेंगे, बैठ करके ये नहीं ना सोचेंगे कि आपको भूख लगी है, भूख लगी है, भूख लगी है, खाना आ जाएगा और खा लेंगे आप। आप उसके लिए कोई ना कोई एक्शन करेंगे, करेंगे। एक्शन का मतलब ये होता है कि आप जब इमीडिएट, तत्काल आप रिजल्ट प्राप्त करने का प्रयास करें, वो आपका एक्शन होता है। ठीक है, जब हम एक्शन शब्द का उपयोग रिसर्च में करने लगते हैं तो रिसर्च का एक्शन और रिसर्च का दोनों का मतलब आपको समझ में आ गया। एक्शन का मतलब क्या हो गया? एक्शन का मतलब क्रिया।
यानी हम किसी भी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए जो हम प्रयास करते हैं, वो प्रयास हमारा क्या होता है? वो होता है हमारा वो एक्शन होता है, उसको हम जो है क्रिया कहते हैं, उसको क्रियात्मक कहते हैं। ठीक है? इसके बाद जब हम अनुसंधान की बात करते हैं तो रिसर्च का मतलब क्या हो गया? री प्लस सर्च, यानी search again, search again to again, again and again, search करना। क्या? एनीथिंग, कुछ भी। यानी या तो एनीथिंग में क्या क्या हो जाएगा, जो पुरानी चीजें हैं उसमें कुछ ऐड करने के लिए आप कुछ खोज रहे हैं, या फिर आप कुछ नया ढूँढने का प्रयास कर रहे हैं, वो आपका क्या कहलाता है? वो आपका कहलाता है एक्शन, वो आपका कहलाता है रिसर्च। ठीक है, फिर आप दोनों को एक साथ जोड़ देते हैं तो क्या हो जाता है आपका एक्शन, Action Research. ठीक है, Action Research. तो Action Research का अगर हम एक्शन की बात करें तो क्रियात्मक हो गया, इसका मतलब अनुसंधान हो गया। अब हम अगर इसको एक बात में डिफाइन करें तो क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा वह अनुसंधान जिसमें परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं, वह अनुसंधान जिसमें परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं और तत्काल रिजल्ट, तत्काल परिणाम प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। एक ऐसा शोध जिसकी परिस्थितियाँ, जिसमें परिस्थितियाँ या जिसमें इस प्रकार का अध्ययन किया जाता है जिसमें परिस्थितियाँ लगातार बदलती रहती हैं और उन परिस्थितियों के बदलने का क्या परिणाम होता है, इसका अध्ययन किया जाता है। ठीक है, Action Research का मतलब क्या हो गया कि इमीडिएट हमको रिजल्ट प्राप्त करने के लिए जो हम शोध करते हैं, तत्काल, तात्कालिक समस्या का समाधान करने के लिए जो हम शोध करते हैं, जो प्रयास करते हैं, वो हमारा शोध आप क्या कहलाता है, क्रियात्मक शोध कहलाता है। ठीक है, क्रियात्मक शोध में जो क्रियात्मक शोध करता है वो किस तरीके से करता है, वो करता है of the practitioner. Action research जो होता है वो ऑफ द प्रैक्टिशनर होता है, बाय द प्रैक्टिशनर होता है। प्रैक्टिशनर का मतलब क्या हो गया कि जो शोध करने वाला है, जो शोध करने वाला है, ऑफ द प्रैक्टिशनर, प्रैक्टिशनर. चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका। ये मेमोरी के आधार पर हम आपको क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं क्योंकि इसका कोई पेपर नहीं है, लेकिन जो मेमोरी है, जो 10-15 लोगों से बात करने के बाद जो चीज़ें निकल करके आई कि क्वेश्चन इस तरीके से आते हैं, उस आधार पर हम लोग बात करेंगे। तो Action Research से जो आता है, ये Action Research जो करता है वो क्या करता है, of the, of the practitioner, Of the practitioner, by the practitioner, by the practitioner और इसके साथ साथ फॉर द प्रैक्टिस प्रैक्टिशनर। ओके, ये तीन चीजें आपका Action Research में मूलभूत अवधारणा में, Action Research की मूलभूत अवधारणा में ये तीन चीजें होती ही हैं। कैसे? ऑफ द प्रैक्टिशनर यानी जो प्रैक्टिशनर द्वारा किया जाता है, यानी जो शोध करने वाला है उस पर निर्भर करता है कि वह कैसे करेगा। ठीक है, बाय द प्रैक्टिशनर यह जो है जो शोध करने वाला है वो वही तय करता है। सबसे पहले तो ऑफ द प्रैक्टिशनर, ये जो है ऑफ का मतलब क्या हो गया, वो उसी के इर्द गिर्द घूमता है। जो समस्या, जो तत्कालिक समस्या होती है, जो शोध करने वाला होता है उसको पता होता है कि तात्कालिक समस्या क्या है और वो समस्या उसके इर्द गिर्द घूमती है। ठीक है, तो ऑफ द प्रैक्टिशनर हो गया। इसके बाद बाय द प्रैक्टिशनर, उस समस्या का समाधान करने का प्रयास कौन करता है, समाधान करने का प्रयास करता है प्रैक्टिशनर। कैसे? बाय द प्रैक्टिशनर, यानी वो अपने द्वारा, वो खुद प्रयास करता है उस समस्या का समाधान करने का। ठीक है, फॉर द प्रैक्टिशनर क्यों करता है? क्योंकि उसको सल्यूशन चाहिए, समस्या उसकी है तो समाधान भी उसी को ढूंढना पड़ेगा, इसलिए वह प्रयास करता है। ठीक है, और जब हम लोग आगे बढ़ेंगे, उसका जब हम साइकिल वगैरह देखेंगे तो और भी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, तो आप परेशान मत होइएगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं। चलिए हम लोग बहुत जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि समय कम है, तो एक दिन में हम लोग तीन चार, तीन चार वीडियो बना करके इसको जितना जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी सिलेबस को कवर करेंगे। इसके बाद प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे। ठीक है, कोशिश करेंगे कि ऑनलाइन ही प्रैक्टिस आपके लिए लेके आएँ। और एक नया एप्लीकेशन एक विद्यार्थी ने दिया है, काफ़ी अच्छा है, और उसी की मदद से हम आपके साथ जो है प्रैक्टिस भी कराने का प्रयास करेंगे, लेकिन पहले हम लोग सिलेबस को कवर करने का प्रयास करेंगे। चलिए हम लोग देखेंगे इसके बाद जो साइकिल है, या हम इसको कह सकते हैं साइकिल कह सकते हैं, या फिर इसको स्टेज कहते हैं, स्टेप कह सकते हैं, steps of Action Research, research. ठीक है, स्टेप्स ऑफ Action Research. तो स्टेप्स में अगर हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले क्या होता है, प्लान होता है। ओके, फिर इसके बाद क्या होता है, प्लान के बाद एक्ट होता है, एक्ट के बाद क्या होता है, ऑब्जर्व होता है, ऑब्जर्व होता है। इसके बाद आपका रिफ्लेक्ट होता है, क्वेश्चन यहाँ पे सीधे सीधे पूछता है कि इसमें जैसे चार, चार ऑप्शन तो देता ही है, उसमें ये पूछ देगा कि स्टेप्स ऑफ Action Research में कौन सा नहीं है। तो कौन सा नहीं है, तो ये चार ही चीजें होती हैं, इसमें से कोई एक नहीं होगा या इसमें से कौन सा है, इस तरीके का क्वेश्चन पूछता है। तो आप लोगों को जो प्लान है, एक एक चीज को हम लोग देखते हैं जल्दी जल्दी। प्लान ऑफ Action Research, तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए कि जो ऑब्जर्वर होता है, हमने कहा ना कि ऑफ द प्रैक्टिशनर, ये प्रैक्टिशनर के आसपास घूमता है, ओके। तो ऑफ द प्रैक्टिशनर में क्या हो गया कि जो रिसर्च करने वाला है, जो Action Research करने की सोच रहा है या जो करने वाला है, वो क्या कर रहा है, वो सबसे पहले प्लान करता है या सबसे पहले वो समस्या को ढूँढने का प्रयास करता है। जैसे हम एक समस्या ले लेते हैं कि कोई एक विद्यार्थी है, क्लास में कंटिन्यू लेट आता है, ठीक है, लगातार वह लेट आता है। अब उसके, उस विद्यार्थी के लेट आने का कारण हमको जानना है, क्यों वो लेट आता है। इसको जानने के लिए जब हम रिसर्च करेंगे तो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम जो है उस विद्यार्थी के, के ऊपर अध्ययन करने के लिए हम क्या करेंगे, प्लान करेंगे, एक पूरा विवरण तैयार करेंगे। विवरण तैयार करने के बाद हम कैसे कैसे क्या क्या किन किन चीज़ों को हम फॉलो करेंगे, वो सारी चीज़ों की बात हम जो है प्लान वाले स्टेज पे कर लेंगे। इसके बाद जो हमारा प्लान होगा उसको हम एग्जीक्यूट करेंगे, किस लिए, उस विद्यार्थी के क्लास में लेट आने के कारण को जानने के लिए, ठीक है। लेट आने के कारण को जानने के लिए हम क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे उस प्लान को, ठीक है। जब हम उस प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे, इसके बाद हम देखेंगे कि क्या उसमें परिवर्तन आ रहा है, यानी वो क्या करता है। हम ऑब्जर्व करेंगे तभी तो हम पहचान पाएँगे। प्लान तो हमने बना लिया, अब प्लान पर हमने काम भी करना शुरू किया। जब प्लान पे हम काम करना शुरू किए तो प्लान में हम चूँकि Action Research कर रहे हैं और उसमें जो है हम एक ऑब्जर्वेशन मेथड का यूज़ कर रहे हैं, तो हम ऑब्जर्व करेंगे ना, जब तक हम ऑब्जर्व नहीं करेंगे तब तक हम कैसे उसको पकड़ पाएँगे। तो हम ऑब्जर्व करना शुरू किए, ठीक है। इसके बाद हम जो है जो ऑब्जर्व किए क्या कारण है, जैसे मान लीजिए कि कोई विद्यार्थी लगातार लेट आता है, हमने प्लान बनाया कि ठीक है चलो अब हम इसके आज इसके पीछे पीछे जाएँगे, घर तक जाएँगे इसके, अब एक दिन उसके घर देख करके आएँगे उसका, अब हम घर गए देख के आए, उसका घर देख के आ गए। इसके बाद हमने क्या किया कि ठीक है चलो घर तो देख लिया, अब नेक्स्ट डे जब उसके आने का समय हुआ तो उसके पहले ही हम उसके घर चले गए। अब उसके घर जब हम जा रहे हैं तो वो वहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, प्लान हमारा बन गया है, उसको हमने एक्ट वाले में डाल दिया। एक्ट के बाद हमने ऑब्जर्व करना शुरू किया है। अब हम क्या कर रहे हैं, हम उसके घर चले गए, घर जा कर के हम उसको देख रहे हैं कि वो पेपर बांटने जा रहा है, वो कोई दूसरा काम करता है जिससे कि उसकी अर्निंग हो सके और उस अर्निंग से उसके परिवार का भरण पोषण हो सके, इसके लिए वह लेट आता है। हालांकि हम वहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि वो, वो आखिरकार लेट क्यों आता है, क्या कर रहा है, क्या कारण है। हमने ऑब्जर्वेशन कर लिया। ऑब्जर्वेशन करने के बाद हमें जो चीज़ें दिखाई दी, अब उसको ला करके हम इंस्टीट्यूशन में आते हैं। फिर अगले दिन विद्यार्थी आता है, उस विद्यार्थी से हम पूछते हैं कि तुम क्यों लेट आते हो। उससे हम पूछ भी सकते हैं, और चूंकि हमको पहले से भी पता है तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, हमने उससे जो पूछा या फिर जो हमने देखा उसके आधार पर क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन देंगे। उस रिफ्लेक्शन को ही हम रिजल्ट कहेंगे। जो हमारा रिफ्लेक्शन होगा वही हमारा रिजल्ट होगा। ठीक है, ये आपका रहा क्या क्या हो गया, मैं Action Research क्या है, Action Research में क्या क्या चीज़ें नेसेसरी हैं और Action Research का साइकिल क्या है। ठीक है, अब Action Research को हम अगर और देखें तो Action Research going on process है, लगातार चलती रहती है। इसमें जो है कंटिन्यूअस प्रोसेस एक तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर इसे हम जो है, इसे हम गोइंग ऑन प्रोसेस कहते हैं, going on process, continuous process. Continuous process तो नहीं कह सकते क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि हर कोई करे, लेकिन ये लगातार चलती ही रहती है। क्लास में अगर आप एजुकेशनल सेक्टर में अगर आप देखेंगे, एजुकेशन में अगर आप देखेंगे तो Action Research कंटिन्यूअसली कोई ना कोई किसी न किसी रूप में टीचर करता ही रहता है। क्या करता है, एक समस्या का समाधान हो गया, एक विद्यार्थी की, की समस्या का समाधान उसको मिल गया कि क्या कारण है वो लेट क्यों आता है। इसके बाद उसको एक अल्टरनेटिव व्यवस्था दे दी कि इस तरीके से आओगे तो तुम लेट भी नहीं होगे, उसकी समस्या का तो समाधान हो गया, इमीडिएट जो उसकी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। इसी तरीके से कोई दूसरी प्रॉब्लम आ जाएगी, ज़रूरी नहीं कि क्लास में पूरे साल भर में केवल एक ही समस्या रहेगी। एक समस्या का समाधान होता है, किसी दूसरी समस्या का जन्म हो जाता है, तो उस समस्या का समाधान करने के लिए फिर हम Action Research करते हैं। तीसरी, जब वो दूसरी समस्या का समाधान होता है, तीसरी समस्या जन्म ले लेती है। तो ये कंटिन्यूअस गोइंग ऑन प्रोसेस है। ये जब तक आप शिक्षा से जुड़े रहेंगे तब तक आप Action Research वाली प्रोसेस में रहते ही रहते हैं। ठीक है, तो ये आपका रहा Action Research. ओके, अब हम लोग देखेंगे कि फंडामेंटल रिसर्च और Action Research में डिफरेंस क्या है। Okay, fundamental research, fundamental research and Action Research.
ठीक है, फंडामेंटल रिसर्च क्यों होता है, क्यों किया जाता है? फंडामेंटल रिसर्च को हम जो है बेसिक रिसर्च भी कहते हैं, इसको मूलभूत शोध कहते हैं। फंडामेंटल रिसर्च हम करते हैं किसी भी थियरी का विकास करने के लिए, किसी भी सिद्धांत का विकास करने के लिए, थियरी डेवलपमेंट के लिए, कुछ नया ढूँढने के लिए हम जो है फंडामेंटल रिसर्च करते हैं। ठीक है, और जब हम Action Research करते हैं तो Action Research जो इमीडिएट प्रॉब्लम होती है, जो सॉरी जो तात्कालिक समस्याएँ होती हैं जिनका सोल्यूशन हमें तुरंत चाहिए होता है, तो जब इस तरीके की समस्याएँ हमारे सामने आती हैं तब हम वहाँ पे क्या करते हैं, Action Research का प्रयोग करते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया कि फंडामेंटल रिसर्च और Action Research. फंडामेंटल रिसर्च में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि सबसे, सबसे पहला जो शोध होता है, जो सो, सो, सबसे पहला, जब सबसे पुराना विधि है या प्रकार है शोध का, वो है आपका फंडामेंटल रिसर्च, जिसमें हम थियरी डेवलपमेंट की बात करते हैं, थियरी कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। हम विचारों को भाव, विचारों को, धारणाओं को ढूँढने का प्रयास करते हैं, खोजने का प्रयास करते हैं, वहां पे हमारा फंडामेंटल रिसर्च होता है। इसके बाद आपका आ जाता है अप्लाइड रिसर्च। तो अप्लाइड रिसर्च में जो हम ढूंढे होते हैं या जो हमारे पास पहले से सिद्धांत होते हैं उनको हम जो है अप्लाई कर देते हैं, व्यवहार में आ, उसको इम्प्लीकेट कर देते हैं। इसके बाद जो उससे रिजल्ट प्राप्त होता है उसको हम जो है, या फिर हम जब किसी सिद्धांत का प्रयोग हम व्यवहार में कर देते हैं वो अप्लाइड हो जाता है। फिर हम जब एक्शन में आते हैं तो Action Research में के अंतर्गत क्या होता है कि हमारे पास जो कुछ भी है, जो भी संसाधन है या जो कुछ भी हमारे पास थियरी वगैरह है, जो कुछ भी हमारे पास नॉलेज है, उसका प्रयोग करते हुए हमारे पास अगर कोई तात्कालिक समस्या है तो उस समस्या का समाधान करने के लिए जब हम कोई शोध करते हैं और समस्या का तुरंत निदान जब हम चाहते हैं तब हम जो है कौन सा शोध करते हैं, तब हम शोध करते हैं Action Research. ठीक है, Action Research के बारे में और भी बहुत सारी बातें हैं, उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care. उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा वीडियो या प्रया वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, all the best.